Hello friends, मैं हूं सोनाली और आपका स्वागत है technology smart support में। आज मैं आपको Instagram के वो सेटिंग्स बताऊंगी जिससे आपको बहुत ही फ़ायदा होने वाला है, तो आप वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक ज़रूर देखें। अगर आपको अपनी प्रोफाइल में फॉलोअर्स ज़्यादा चाहिए और आपकी प्रोफाइल में कितने इंप्रेशन, इंटरेक्शन, रीच, प्रोफाइल विजिट्स हुए हैं ये सब देखना चाहते हैं तो मेरे इस सेटिंग्स को ज़रूर फॉलो करें। अपना प्रोफाइल ओपन करें, थ्री लाइन को ओपन करें, नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन है इसे ओपन करें। इसमें आपको अकाउंट का ऑप्शन मिल जाएगा, उसे ओपन करें। Switch to professional account के ऑप्शन पर जाएं। अब यहाँ आपको दो ऑप्शन मिल जाएंगे, क्रिएटर और बिजनेस। अगर आप बिजनेस के लिए अकाउंट बनाना चाहते हैं तो बिजनेस को चूज़ करें या फिर आप क्रिएटर को चूज़ करें। फिर आप नेक्स्ट करें। अब आप जिस कैटेगरी को चूज़ करना चाहते हो उसे चूज़ कर लें। जैसे मैं वीडियो क्रिएटर को चूज़ कर लेती हूँ। अब इसे टर्न ऑन कर लें, डन कर लें, जिससे आपका अकाउंट प्रोफेशनल हो जाएगा। अब आपको यहाँ थ्री ऑप्शन मिलेगा। इनसाइट पर जाकर आप देख सकते हैं कि आपका अकाउंट कितने लोगों तक पहुंचा। अब आप पोस्ट करने पर यहाँ कितने लोगों ने देखा, कितने लोगों का इम्प्रेशन आपके पोस्ट पर पड़ा, यहाँ से आप देख सकेंगे, जिससे आपके फॉलोअर्स और लाइक्स बढ़ेंगे। और आप पोस्ट करते टाइम सही टैग और कैप्शन को ज़रूर लिखें। अगर आप अपना बायो इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं तो इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। किसी भी ब्राउज़र पर जाकर आप I G fonts dot I O अब आपको अपने बायो में जो डालना है उसे टाइप करें। आपको नीचे अलग-अलग टाइप के फॉन्ट मिल जाएंगे, आपको जो पसंद है उसे सेलेक्ट कर लें। अब आप इसे कॉपी कर लें और अपने बायो पर जाकर पेस्ट कर लें। अगर आपको फॉलोअर्स बढ़ाना है तो आपको अपना अकाउंट यूनिक करना पड़ेगा। उसके लिए grid Post कर सकते हैं, उससे आपका अकाउंट इंटरेस्टिंग लगेगा। तो उसके लिए आपको एक ऐप इंस्टॉल करना पड़ेगा, ग्रिड मेकर फॉर Instagram. आप इस पर क्लिक करें। अब आपको जो पोस्ट करना है उसे सेलेक्ट कर लें। इसमें अब इस टाइप में आपको मिल जाएगा। अब आप पहले को टच करके फीड में पोस्ट कर दें। ऐसे ही सभी को पोस्ट कर दें। अगर आपको किसी भी प्रोफाइल की डीपी देखनी हो, चाहे वो प्राइवेट ही क्यों ना हो, तो हमारी ये ट्रिक ज़रूर यूज़ करें। पहले आप उस प्रोफाइल का लिंक कॉपी कर लें। अब आप ब्राउज़र पर जाकर उस लिंक को पेस्ट कर दें और Instagram की पहले लिंक जीरो टाइप करके सर्च कर लें।
अब आप पिक को देख लेंगे। अगर आप इंस्टा चलाते हो तो सबसे बड़ी प्रॉब्लम होगी नेट की। ये प्रॉब्लम तो मुझे भी थी, लेकिन मेरा नेट भी जल्दी ख़त्म हो जाता था, पर मैंने इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लिया है। द प्रोफ़ाइल ओपन करें, फिर थ्री लाइन पर क्लिक करें। अब आप अकाउंट पर क्लिक करें। यहाँ पर आपको सेल्यूलर डाटा यूज़ का ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करें। डाटा सेवर को ऑन कर लें। इससे आपका नेट Instagram चलाने पर कम यूज़ होगा। अगर आपको फॉलोअर्स बढ़ाना हो तो आप इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। पहले आप फेमस पर्सन को फॉलो करें और नीचे सजेशन में जो दिया है उस अकाउंट को भी फॉलो करें। ये ट्रिक्स बहुत ही अच्छी है, इसे ज़रूर ट्राई करें। लेकिन ध्यान रखें, आप एक बार में साठ लोगों को ही फॉलो करें। इसे करने से आपको बहुत ही बेनिफिट होने वाला है। अब आप देख सकते हैं मेरे फॉलोअर्स आना स्टार्ट हो चुके हैं। अगर आपको फॉलोअर्स इंक्रीज़ करना है तो अपने अकाउंट को यूनिक बनाना होगा। उसके लिए एक और ट्रिक्स, स्टोरी का। स्टाइलिश स्टोरी लगाने से आपका अकाउंट बहुत ही यूनिक लगेगा। तो पहले अकाउंट ओपन कर ले, फिर आप किसी भी पिक को सेलेक्ट कर ले। अब आप कुछ स्टाइलिश करना चाहते हो तो इस पर क्लिक करें। अब यहाँ से लाइट सर्च करें। इस तरह से डिजाइन कर सकते हैं। इसी तरह आप बहुत से जीआईएफ का यूज़ करके अपने स्टोरी को एक अलग लुक दे सकते हैं। इससे आपका इंप्रेशन बढ़ेगा। स्टोरी पर जाएं, कोई पिक सेलेक्ट कर ले, इस ऑप्शन पर जाएं, यहाँ किसी कलर को चूज़ करके कुछ सेकंड तक टैप करें, कुछ इस तरह। फिर आप इस ऑप्शन पर जाएं। अब आप इसे कुछ ब्यूटीफुली तरीके से डाल सकते हैं। आप किसी भी सिंबल को टाइप कर लें। मैं इसे करके दिखा देती हूँ। मैं इसे करके दिखा देती हूँ। अब कुछ इस तरह से आपको देखने को मिलेगा, जो कि बहुत ही सुंदर लग रहा है। अगर आपको स्टोरी पर कोई भी टेक्स्ट को टाइप करके लिखना हो तो ये बहुत ऑसम ट्रिक है, इसे ज़रूर फॉलो करें। आप जीआईएफ में कलर सर्च करें।
अब इसे सेव कर लें। अब आप उसे ही स्टोरी पर डालें जो आपने सेव किया है। अब आप देख सकते हैं कितना कलरफुली टेक्स्ट हो चुका है। अगर आपको कोई टेक्स्ट थ्री में लिखना है तो आप टेक्स्ट टाइप करें कुछ इस तरीके से। अगर आपको इंस्टा से किसी वीडियो को डाउनलोड करना हो तो आप उस वीडियो का लिंक कॉपी कर लेना है। अब आप grid photo maker app open करें और यहाँ पर पेस्ट कर दें। फिर यहाँ डाउनलोड कर लें। आप देख सकते हैं कि वीडियो गैलरी में सेव हो गया है। अगर आप ऑनलाइन हैं और आप चाहते हैं कि आपकी आईडी एक्टिव शो ना करे तो आप इस सेटिंग को ज़रूर यूज़ करें। अपना प्रोफाइल ओपन करें, थ्री लाइन को ओपन करें, नीचे सेटिंग्स का ऑप्शन है इसे ओपन करें, प्राइवेसी का ऑप्शन मिल जाएगा उसे ओपन करें, एक्टिविटी स्टेटस को ओपन करें, इसे ऑफ कर दें। इससे आप ऑनलाइन शो नहीं करेंगे। अगर आपको पोस्ट पर लाइक बढ़ाना हो तो इस ट्रिक को ज़रूर फॉलो करें। इसके लिए आपको हैशटैग ऐप डाउनलोड करना पड़ेगा और ये ट्रिक्स ज़्यादातर नए पोस्ट पर ही काम करेगी, तो पहले आप पोस्ट करें बिना किसी टैग या फिल्टर को शेयर करें। फिर आप हैशटैग ऐप में जिस टाइप की पोस्ट आपने किए हैं उसे सेलेक्ट कर लें। जैसे आपने फैशन का पोस्ट किया है तो, तो फैशन को सेलेक्ट करें। अगर आपको कुछ न समझ में आए तो आप पॉपुलर को सेलेक्ट कर लें। फिर आप उस टैग को कॉपी कर लें। अब आप यहाँ हैशटैग्स को पेस्ट कर दें और यहाँ पर आप तीन फेमस लोगों को टैग कर लें और अपना खुद का पोस्ट लाइक मत करिएगा। अब आप देख सकेंगे आपका लाइक आना शुरू हो चुका है। इसी तरह ऑसम वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को भी प्रेस कर दें। Don't forget to like, comment and share.